Hello student, welcome to my channel. इस वीडियो में अपकमिंग असिस्टेंट लोको Pilot की वैकेंसी के ऊपर एक बहुत बड़ी ऑफिशियल अपडेट दूंगा कि कितना वैकेंसी फ़िलहाल खाली है और जो अपकमिंग रिक्रूटमेंट होगी उसमें कितना वैकेंसी रह सकता है। देखो, ये कोई आरआरबी की तरफ से नहीं है या फिर कोई आरआरसी की तरफ से नहीं है, तो फिर ये ऑफिशियल अपडेट कैसे हुआ? देखो, ये राज्यसभा में सवाल जवाब में ये पता चला, ये अनस्टार्ड क्वेश्चन है। अनस्टार्ड क्वेश्चन क्या होता है? जो लिखित में, अ, इस-, जिसका आंसर दिया जाता है वो अनस्टार्ड क्वेश्चन, जितना मुझे मालूम है वही अनस्टार्ड क्वेश्चन होता है। और ये government of India ministry of railway तरफ, रेलवे की तरफ से ये जो आंसर है ये दिया गया है। ठीक है, देखो, अ, इसमें बहुत सारे, अ, क्वेश्चन पूछा गया, इसलिए ये ऑफिशियल, अ, मतलब एक, एक तरह से ऑफिशियल अपडेट आप कह सकते हैं। देखो, इसमें, अ, ये जो, अ, क-, जो ये लेटर है, लेटर नहीं, ये जो नोटिस है ये क्या है, देखो इसका जो टाइटल है क्या, guidelines of working hours for loco pilots. ये नोटिस, ये सब्जेक्ट में ये नोटिस है, तो उसमें ये आपका जो वैकेंसी है उसके बारे में चर्चा हुआ है, वही उसको इस वीडियो में दिखाऊंगा। देखो, ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन, अ, कौन पूछे थे? डॉक्टर अमी, अ, याज्ञिक और, अ, श्री सैयद नसीर हुसैन, ये दोनों है राज्यसभा एमपी। ठीक है, ये दोनों राज्यसभा के एमपी है। ये, अ, इन्होंने क्वेश्चन पूछे थे, जिसमें देखिए बहुत सारे क्वेश्चन है, टोटल 5 क्वेश्चन है, एक A B C D E में इधर तक क्वेश्चन है, जिसमें कुछ, अ, ड्यूटी आवर्स के बारे में, अ, पूछा गया है। ठीक है, और, अ, कुछ, अ, कुछ और दूसरा कोई, अ, सब्जेक्ट के ऊपर पूछा गया है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये, ये ए से डी तक आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि आप अभी तक रेलवे एम्प्लॉय नहीं बने, तो ये इसको छोड़ दीजिए, इसके बारे में आप सोचिए मत। नंबर ई जो है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वही इस वीडियो में देखेंगे कि नंबर ई में क्या है कि total working loco pilots, total working loco pilots मतलब फिलहाल कितना लोको पायलट्स काम कर रहे हैं, और total vacant post of loco pilots, और टोटल कितना वैकेंट पोस्ट, पोस्ट है आपका लोको Pilot में जोन वाइज ये बताइए। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो मतलब इसको ही आप मान के चलेंगे तो इससे आपका कोई ऑफिशियल अपडेट एक तरह से आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन की जो, अ, आंसर है वो कौन दिया था? दिया है railway minister of railway, a, sir, जो श्री अश्विनी वैष्णव सर है, उन्होंने इसका आंसर दिया है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से ये आंसर दिया गया है। तो इधर देखिए, ये बहु-, बहुत सारे आंसर है, जो सवाल है उसका सारे आंसर इधर दिया गया है, जो आपके लिए फिलहाल मैंने बताया ऑलरेडी कि इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट है नंबर ई जो सवाल उसका आंसर। तो देखो क्या आंसर दिया गया है नंबर ई पॉइंट पे, out of one lakh twenty three thousand eight hundred twenty posts of loco pilots and assistant loco pilots यानी ALP as on one seven twenty three ठीक है, मतलब एक जुलाई तक टोटल कैपेसिटी कितना है। देखो ये वैकेंसी नहीं है, ये कैपेसिटी है कि टोटल कितना रेलवे में स्ट्रेंथ है। ठीक है, जुलाई एक तारीख तक कितना स्ट्रेंथ है रेलवे में जिसमें assistant loco pilot and loco pilot total काम कर सकता है, वो क्या है one lakh twenty three thousand eight hundred twenty post. ये टोटल वैकेंसी नहीं है, टोटल स्ट्रेंथ है रेलवे की, इतना है जुलाई तक। और जिसमें वैकेंसी जुलाई तक कितना है, ये डेट तक कितना वैकेंसी खाली है, तेरह हज़ार तीन सौ तीस जो वैकेंसी है उतना खाली है। मतलब जो बाकी जो पोस्ट है उसमें सब अभी काम कर रहा है, जैसे हम काम कर रहे हैं as loco pilot, assistant loco pilot, बाकी पोस्ट पे काम कर रहे हैं। मतलब लगभग आ, कितना है एक लाख दस हज़ार के आसपास, ठीक है, एक लाख दस हज़ार के आसपास पोस्ट पे फिलहाल एम्प्लॉय है रेलवे में loco pilot and assistant loco pilot की। एंड खाली जो पोस्ट है जुलाई तक, जुलाई तेईस तक, मतलब लेटेस्ट ये जो अपडेट है, लेटेस्ट अपडेट है क्या है, तेरह हज़ार तीन सौ तीस पोस्ट। अच्छा, इतना पोस्ट खाली है। बा, बाद में क्या बताया गया कि railway wise details of ALP candidates empanelled during 2019-20 to 2022-23, 2019-20 से 2022-23 जो सेशन है इसमें टोटल कितना वैकेंसी फिल किया गया है वो रेलवे वाइज नीचे जो जो बोर्ड वाइज नीचे इधर दिया गया है, जोन वाइज इधर दिया गया है टोटल नंबर, जिसमें देखिए 19-20 इतना, 20-21 इतना, 21-22 इतना, 22-23 इतना, इतना जो एम्प्लॉय है मतलब न्यू रिक्रूट फ्रेश कैंडिडेट है उनका ज्वाइनिंग इतना हुआ है। तो हर जोन में कितना कितना वैकेंसी टोटल फिल किया गया है उसके बारे में इधर दिया गया है। ठीक है, तो देखो इसमें सवाल दो क्रिएट होता है कि अभी तक लास्ट 2018 में जो नोटिस आया था, लास्ट रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन 2018 में आया था, अभी जो अगस्त चल रहा है 2023 के अगस्त चल रहा है, तो लगभग पाँच साल, पाँच साल हो गए। तो पाँच साल में सिर्फ इतना वैकेंसी खाली हुआ, इतना कम वैकेंसी है। नंबर वन सवाल ये है। और नंबर टू कि इतना नंबर वन में और एक ऐड कर सकते हो कि इतना वैकेंसी कितना, इतना कम वैकेंसी क्यों है अभी, जो इतना पाँच साल में इतना कम वैकेंसी क्यों हुआ। और नंबर दो है जो अपकमिंग रिक्रूटमेंट होगी उसमें क्या ओनली इतना ही वैकेंसी रहेगा असिस्टेंट लोको Pilot की। तो ये दो सवाल मेनली इससे क्रिएट होता है। इसका एक एक करके आंसर दे देता हूँ। देखो लास्ट जो रिक्रूटमेंट हुआ था, ठीक है, उसमें आपको याद है कि नहीं या फिर गूगल करके देख सकते हैं, लगभग जो नोटिफिकेशन हुआ था उसमें लगभग सत्ताईस हज़ार सात सौ मतलब twenty seven thousand seven hundred ninety five total इतना वैकेंसी ओनली ALP की थी। इसके साथ टेक्नीशियन की वैकेंसी भी था जिसमें लगभग ये भी आ, कुछ टोटल सिक्सटी फोर थाउजेंड के आसपास टोटल वैकेंसी था। तो बाकी जो वैकेंसी है वो टेक्नीशियन की था। इस वीडियो में टेक्नीशियन के बारे में बात नहीं कर रहे, इसमें ALP के लिए बात कर रहे हैं। तो लगभग सत्ताईस हज़ार।
700 के आसपास वैकेंसी लास्ट 2018 रिक्रूटमेंट में था। पर देखिए ये इधर जो बताया गया है कितना वैकेंसी 2019 से 2023 के अंदर फिल किया गया है। टोटल देखिए नीचे वैकेंसी है 34,307। तो जहां पर देखा गया है 27,795 वैकेंसी 2018 नोटिफिकेशन में था, उधर 34,000 के आसपास रिक्रूटमेंट ज्वाइनिंग कैसे दिया गया है, ये तो सवाल है ना। तो देखो ये अगर आ, बाकी इससे एक आ, जो आ, आपका जो डाउट वो भी क्लियर हो जाएगा। देखो रेलवे में जो अभी फ़िलहाल प्रावधान है क्या है, जितना वैकेंसी रहेगा उसका 1.5 टाइम्स मतलब 50% एक्स्ट्रा कैंडिडेट को जो मेरिट लिस्ट है उधर वेटिंग लिस्ट में जगह दिया जाएगा, ठीक है। 50% वेटिंग लिस्ट मतलब मान के चलिए कि 100 वैकेंसी रहेगा तो 150 टोटल मेरिट लिस्ट बनेगा, जिसमें 100 वैकेंसी ज्वाइनिंग होगा तुरंत, और जो 50 वैकेंसी होगा 50% या फिर 50 वैकेंसी 100 में से ये वैकेंसी वेटिंग लिस्ट में जाएगा। तो ये वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट जब नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जब तक नहीं होता है तब तक रेलवे में जितना रिक्वायरमेंट होगा, मतलब मान के चलिए कि एक साल एक साल के बाद सौ वैकेंसी क्रिएट हुआ है, मतलब सौ रिटायरमेंट लिया है या फिर असिस्टेंट लोको पायलट्स में दूसरा किसी जॉब में चले गए, जो भी हो खाली हुआ है, तो ये वेटिंग लिस्ट से ही लिया जाएगा, ठीक है। इसके लिए फिर दूसरा रिक्रूटमेंट मतलब इसके लिए ये खाली नहीं रहेगा, तुरंत इसी जो वैकेंसी है इस वैकेंसी को फिल किया जाएगा कहाँ से, वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट के कैंडिडेट से। इससे ये तो आपको मतलब एक तरह से आप अगर ठीक से सोच के देखें कि वेटिंग लिस्ट में आप रहेंगे रेलवे में तो भी फ़ायदा है, ठीक है। ये एकमात्र आपको पता है कि इंडिया में सबसे जॉब ज़्यादा जॉब क्रिएट करता है कि रेल रेलवे इंडियन रेलवे सबसे ज़्यादा जॉब क्रिएट करता है। तो उसमें अगर किसी भी स्पेशली असिस्टेंट लोको Pilot की बात कर रहा हूँ, इसमें अगर आप वेटिंग लिस्ट में भी रहते हैं ना तो भी आपका फ़ायदा है। हाँ, कुछ टाइम लगेगा ज्वाइनिंग में, पर आपका ज्वाइनिंग होने का चांस है। तो 50% कहीं कहीं जोन में मतलब ऑन एन एवरेज लेके चल रहे हैं तो लगभग 90 टू 100% कहीं के जोन में 100% जो वेटिंग लिस्ट कैंडिडेट मतलब वेटिंग लिस्ट वो क्लियर हो गया। और इसके लिए जो एक्स्ट्रा जो वैकेंसी क्रिएट हुआ है वो वेटिंग लिस्ट से लिया गया। तो इसको अगर आप देखें कि 34,000 से ये अगर माइनस करें तो लगभग 6,512 के आसपास नंबर आते हैं। तो इतना जो एम्प्लॉय है एक्स्ट्रा लिया गया है पिछला रिक्रूटमेंट के साथ, इससे एक्स्ट्रा वैकेंसी मतलब कैंडिडेट को ज्वाइनिंग दिया गया है, ठीक है। तो ये कहाँ से, ये वैकेंसी कहाँ से गया, ये जो जो वैकेंसी कहाँ से फिल किया गया, तो ये जो टोटल वैकेंसी तेरह सौ तीस आप देख रहे हैं, इसमें से ही ये वैकेंसी मतलब कैंडिडेट उसमें ज्वाइनिंग हुआ, उसमें से ही फिल किया गया। नहीं तो आप ये जो वैकेंसी है तेरह तेरह सौ इसके साथ अगर वो ऐड कर दे तो लगभग नाइनटीन थाउजेंड आठ सौ के आसपास वैकेंसी टोटल आती है। तो ये टोटल फिलहाल तो इतना वैकेंसी रहता अगर वेटिंग लिस्ट क्लियर नहीं करते तो। वेटिंग लिस्ट तो क्लियर करेगा ही, क्योंकि फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा ले रहे हैं और रिक्वायरमेंट है तो तो वेटिंग लिस्ट तो फिल किया जाएगा, ये गारंटी, ये निश्चित है। तो इसीलिए ये जो वैकेंसी है कम दिखा रहा है। और नंबर दो जो सवाल है इसका आंसर दे देते हैं कि आपका जो रिक्रूटमेंट होगी उसमें क्या इतना ही कम वैकेंसी रहेगा? तो नहीं, ऐसा नहीं है। देखो फिलहाल जीडीसी में, जीडीसी क्या है, जो डिपार्टमेंटल एग्जाम है उसमें नोटिफिकेशन दिया गया है, उसमें बताया गया 2025 तक एक एजम्पशन वैकेंसी के 25% जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट से होता है, डायरेक्ट मतलब जहाँ पर फ्रेश कैंडिडेट आप जिसमें अप्लाई कर सकेंगे, उसका जो वैकेंसी है उसमें उसमें 25% उसमें जो वैकेंसी रहेगा वही जीडीसी के थ्रू फिल किया जाएगा। तो देखा गया है कि ALP में बहुत सारे वैकेंसी कहीं कि आरआरसी में है, जैसे कहीं कहीं जगह 800 के आसपास वैकेंसी है, तो 800 अगर 25% होगा तो ये इसका चार गुना कर देंगे तो लगभग 3200 के आसपास उस जोन में वैकेंसी 2025 तक होगा। इसका 25% ही करके इतना वैकेंसी दिया गया है। तो आप मान के चलिए जब वैकेंसी निकलेगा उससे अप्रॉक्सीमेटली दो साल एक्स्ट्रा ऐड करके ही चलते हैं, क्योंकि दो जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो कंप्लीट होने में लगभग डेढ़ साल के आसपास लग जाते हैं। ALP की बात मैं कर रहा हूँ। तो इतना ही वैकेंसी, इतना ही साल लगभग अप्रॉक्सीमेटली दो साल ऐड करके ही चलते हैं वैकेंसी जब न्यू रिक्रूटमेंट होता है। तो ये जो वैकेंसी है लगभग इससे तेरह हज़ार के आसपास जो वैकेंसी है लगभग इससे दो गुना या फिर तीन गुना वैकेंसी जब न्यू रिक्रूटमेंट होगा, नोटिफिकेशन होगा उसको, उसमें आप मतलब एक तरह से आ सकते हैं। तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास या फिर थर्टी थाउजेंड के आसपास वैकेंसी आ सकते हैं, ठीक है। तो ये I think सब आपका क्लियर हो गया कि क्या क्या फ़िलहाल अपडेट है। जो बहुत डिप्रेशन में है थे, आप इतना डिप्रेशन में मत रहिए क्योंकि एक ह्यूज वैकेंसी अपकमिंग टाइम में आएगा असिस्टेंट लोको Pilot में। इसके साथ तो टेक्नीशियन अलग ही है, वो छोड़ देते हैं। तो इतना भी आप, आप डिप्रेस मत होइए, आपके लिए वैकेंसी आ रहा है, बहुत ही जल्द आ रहा है और ह्यूज वैकेंसी आ रहा है। आप पढ़ाई की तरफ फोकस करिए, ठीक है। और ये जो पीडीएफ है आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल के, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल, मिल जाएगा, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.